Hello everyone, welcome to first study point. दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे Pipe और टंकी। Pipe और टंकी का ये पार्ट वन है। चलिए इसको देखते हैं कैसे बनेगा। दो Pipe ए और बी एक टैंक को क्रमशः 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं। यदि दोनों Pipe एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक को कितने भरने में कितना समय लगेगा। तो इसको एलसीएम मेथड से बनाएंगे। तो ए कितना 20 मिनट में और बी 30 मिनट में, दोनों का एलसीएम लेंगे तो कितना आ गया 60, और यहाँ 20 से कितने बार में 60 जाएगा, 3 बार में, और 30 से 2 बार में। तो दोनों को एक साथ खोलेंगे तो ये कितना आ गया 60, और दोनों को जोड़ेंगे कितना आ गया 5, 12, 5 से कटा देंगे तो ये कितना आ गया 12, 12 मिनट हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। यहाँ 12 मिनट बी में भी है, इसको चेंज कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया गया है, Pipe ए तथा बी एक टैंक को क्रमशः 10 घंटे एवं 15 घंटे में भर सकते हैं, दोनों एक साथ उसे कितने समय में भर सकेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले देखना है एक कितने में भर रहा है तो 10 में, और बी भी भर रहा है कितने में, 15 घंटे में। दोनों का एलसीएम लेंगे 30, यहाँ 10 बार से 3 बार में, पंद्रह दूना तीस, तीस है, और दोनों एक साथ खोला जाता है तो दोनों को जोड़ेंगे, ये दोनों को 5 और एक कितना आ गया 6, हमारा आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिया गया है। एक टंकी 9 घंटे में भरती है, परंतु इसकी तली में छेद होने के कारण 1 घंटा अधिक लेती है। यदि टंकी पूरी तरह भरी हो तो छेद कितनी देर में टंकी को खाली कर देगा। तो 9 घंटे में भरती है और 1 घंटा अधिक लेती है छेद खाली करने में, तो 10 आ गया। तो इसका एलसीएम लेंगे कितना आ गया 90, 9 से ये कितने बार में 10 बार में, और 10 का 9 बार में, तो 90, और ये छेद वाला है कितने खाली हो जाएगा, तो एक यहाँ 10 में 9 घटाएंगे तो एक, तो 90 मिनट में 90 क्या दिया 90 घंटा, तो 90 ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। वीडियो पसंद आ रहा हो तो दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि सभी देख सके। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक नल किसी हौज को 25 मिनट में भर सकता है और दूसरा 50 मिनट में खाली कर सकता है। यदि दोनों नल खोल दिए जाए तो हौज को भरने में कितना समय लगेगा। तो ये कितना दिया गया 25, और दूसरा कितना है 50, दोनों का एलसीएम लेंगे कितना आ गया 50, 25 दूना 50, 50 एक 50, ये खाली करने वाला है तो 50, और यहाँ दो में एक घटाएंगे कितना आ गया एक, तो कितना आ गया 50, हमारा आंसर आ गया 50। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या दिया गया है। एक टंकी को नल या नल होगा ए के द्वारा 9 मिनट में भरा जा सकता है, इसमें लगे नल बी को खाली करने में कितना समय लगेगा जब ए तथा बी दोनों साथ खुले हैं तो 10 मिनट में टंकी भरती है।
तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ए बराबर कितना दिया गया? नाइन। तो ए प्लस बी बराबर दस मिनट में टंकी भरती है, तो इसको दस ले लेते हैं, दस ले लिए और दोनों का एलसीएम लेंगे, कितना आ गया? नब्बे। ये कितने बार में? दस बार में। ये कितने बार में? नौ बार में। तो यहाँ से एक, यहाँ एक बचा तो कितना आ गया? नब्बे हमारा आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला देखते हैं question number six. Question number six में क्या दिया गया? दो नल एक टैंक को क्रमशः तीन एवं चार घंटे में भरते हैं तथा एक निकास नल उसे दो घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों नल एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक कितने समय में भरेगा? तो ए बराबर कितना दिया गया है? तीन, बी बराबर कितना दिया गया है? चार, और सी बराबर दो घंटे में खाली कर देता है। दोनों तीनों का एलसीएम लेंगे, कितना आ गया? बारह। तीन से चार बार में, चार से तीन बार में, और ये कितना आ गया? सिक्स। तो ये खाली करने वाला है इसलिए माइनस लिए इसको, तो चार तीन सात में छः घटेगा तो कितना आ गया? एक। तो यहाँ बारह एक, तो कितना आ गया हमारा आंसर? बारह, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। दो Pipe किसी टंकी को पंद्रह मिनट और बारह मिनट में पानी भर सकता है और तीसरा Pipe चार घंटे में खाली कर सकता है। यदि इन पाइपों को क्रमशः आठ नौ या आठ नौ और ग्यारह बजे खोला जाए तो टंकी कितने बजे खाली होगी? तो इम्पोर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। तो पंद्रह, बारह और, और क्या दिया गया? चार घंटे में खाली कर सकता है। तो चार तीनों का एलसीएम लेंगे तो कितना आ गया? साठ। पंद्रह चौके साठ, बारह पंचे साठ, और ये कितना आ गया? पंद्रह। उसके बाद क्या बोला जा रहा है? आठ नौ और ग्यारह घंटे बजे खोला दिया, खोल दिया जाता है। तो यहाँ देखिए आठ से ग्यारह कितना का अंतर है? तो तीन का अंतर है। और फिर नौ से ग्यारह कितने का अंतर है? दो का। तो दो से मैं यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ गया? बारह आ गया। और ये कितना आ गया? दस। और ये पहले से पंद्रह है, तो इसको जोड़ेंगे तो कितना आ गया? बाईस। और बाईस को यहाँ देखिए बाईस को छः से भाग देंगे तो कितना आ गया? ग्यारह बटे तीन। और इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा? तीन सही दो बटे तीन। और इसको फिर तीन सही दो बटे तीन, यहाँ प्लस आएगा और इसको फिर मिनट में बदल लेंगे तो यहाँ कितना आ गया? चालीस, बीस तिया साठ, तो बीस, तो तीन घंटा चालीस मिनट। तीन घंटा चालीस मिनट किस ऑप्शन में है? Option number, option number C में है, तीन घंटा चालीस मिनट।
ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा। क्या बोला जा रहा है, खोल दिया जाए तो टंकी कितने बजे खाली हो जाएगी। तो तीन घंटा चालीस मिनट आया, तो ग्यारह में तीन घंटा चालीस मिनट जोड़ेंगे तो कितना आ गया, बारह एक दो, तो ऑप्शन नंबर ए जाए, ए आ जाएगा दो घंटा चालीस मिनट। अगला देखते हैं question number eight. Question number eight में क्या दिया गया है, दो Pipe जो है एक टंकी को क्रमशः पंद्रह एवं बारह घंटों में भर सकते हैं, जबकि तीसरा Pipe इसे बीस घंटों में खाली कर सकता है। यदि टंकी खाली हो है और तीनों Pipe को खोल दिया जाता है तो टंकी कितने समय में भर जाएगी। तो तीनों का एलसीएम लेंगे, कितना दिया गया बारह, पंद्रह और उसके बाद बीस, ठीक है। तीनों का एलसीएम लेंगे तो कितना आ गया साठ, यहाँ से साठ, पंद्रह चौके साठ, बारह पंचे साठ और बीस तिहाई साठ। ये खाली करने वाला है इसलिए इसको माइनस लिए, तो पाँच चार नौ में तीन जाएगा तो कितना बचा छः, तो साठ का छः से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा दस, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला देखते हैं question number nine. Question number nine क्या है, दो Pipe ए तथा बी अलग अलग किसी टंकी को क्रमशः साठ मिनट पचहत्तर मिनट में भर सकता है। टंकी की तली में छेद है, यदि दोनों Pipe खोल दिया जाता है तो टंकी पचास मिनट में भर सकती है। तो बताइए यदि टंकी भरी हो तो छेद द्वारा खाली करने में लगा समय कितना होगा। तो यहाँ पे तीनों का एलसीएम इसमें भी लेना पड़ेगा, तो साठ और पचहत्तर और ये कितना है पचास, ये खाली करने वाला है। तीनों का एलसीएम लेंगे तो कितना आ गया तीन सौ साठ एलसीएम लेंगे, और साठ से कितने बार में जाएगा पाँच बार में, पचहत्तर से चार बार में और पचास से पचास से पचास से छः बार में। चलिए, और यहाँ कितना आ गया तीन सौ साठ है। सबसे पहले इसको जोड़ेंगे, पाँच चार नौ और ये घटना खाली करने वाला है तो नौ में छः चल जाएगा तो कितना बचा तीन, और ये यहाँ तीन सौ है, तीन सौ साठ नहीं तीन सौ, तो तीन सौ को किससे भाग दे देंगे तीन से भाग दे देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा एक सौ, यहाँ तीन सौ आ जाएगा, तीन सौ साठ नहीं आएगा। तो चलिए अगला देखते हैं question number ten. Question number ten में क्या दिया गया है, दो Pipe एक टंकी को क्रमशः बीस मिनट तथा चौबीस मिनट में भर सकते हैं तथा एक निकासी Pipe टंकी को तीन गैलन प्रति मिनट की दर से खाली कर सकता है। तीनों Pipe एक साथ कार्य करके खाली टंकी को पंद्रह मिनट में भर देते हैं। टंकी की धारिता ज्ञात करें। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे इसमें और कुछ पूछा जा सकता है क्वेश्चन, लेकिन सेम टू सेम ऐसा क्वेश्चन आया एग्जाम में। तो चलिए इसको देखते हैं कैसे बनेगा। ए बराबर कितना दिया गया बीस और बी बराबर कित बी बराबर कितना दिया गया चौबीस बी बराबर कितना दिया गया है चौबीस, और A plus B plus C बराबर कितना है, A plus B plus C बराबर कितना दिया गया पंद्रह। तीनों का एलसीएम ले लेंगे, कितना आ गया एक सौ बीस। ये कितने बार में जाएगा, छः बार में, ये पाँच बार में, और ये ये चल जाएगा आठ बार में। तो ये कितना है एक सौ बीस, कितना गुना ज़्यादा, तो एक गुना ज़्यादा है। तो हमारा आंसर यही हो जाएगा, एक सौ बीस आंसर आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू सो मच।